हेलो दोस्तो मिरा नाम है तोफिक आप देख रहे है टेकिनिकल तोफिक चैनल चले दोस्तो आज हम बात करेंगे smart VPN fast stable application के बारे में जिया दोस्ति एप्लिकेशन क्या है और इस application को properly सही से आप अपने mobile कंदर कैसे यूज़ कर सकती ये application आपकर क्या काम में आने वाला है ये सभ और आपको one tap में यहाप connect कर सकते हो और भी में बात कर लेते हो तो बहुत ही reliable यहापको इस application के अंदर stable server मिल जाते हैं तो अगर जैसा में बता था हूँ एसा गर आप यूज नहीं करते हो तो आपको भी यहापर problem पक्की होने वाली है सबसे पहले आपको क्या करना है smart VPN application को use कर देना है उसके बाद दोस्ते application का home page को जिस परकार से बे ओपन हो जाता है बिल्कुल simple सा home page रहता है सबसे पहले में बात कर लेता हो तो उपर की तरब यहापर आपको setting का option मिल जाता है इस पर में क्लिक कर लेतो तो यहापर आपको rate share और privacy policy का option मिल जाता है यहां से में ब्या पर आपको एक बड़ा सा connection का option मिल जाता है इस पर अगर आप क्लिक करते हो तो आपको VPN automatically random server के अंदर connect हो जाता है अगर आपको server select करना थी यहापर आपको US1 option दिखरा है इस पर क्लिक कर लेना है उसके बाद देख सकती है आपको एक server मिल जाता है अब आपको क्या करना है यह क्लिक कर लेना है उसके बाद दोस्ते हैं यहाप देख सकते हो प्रोक्सी डिटेक्टिंग यहाप आपकी start हो जाएगा यानि कि आपका VPN connect होना start हो जाएगा जैसे आप सर्वर पर click करोंगे आपका VPN connect होना start हो जाएगा और खुची सेकंड में यहापर आपका VPN भी connect हो यहां पर हो चुका यूर नेटवर्क इस नाव सेकर और इस भी टेश्टे भी कर सकते वीपेन कनेक्ट होने के बाद आप यहां से में ब्याक आयाता हूँ देख सकते वीपेन कनेक्ट होने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेर दिखाता है यहां पर आपका टाइमिंग स्टा हो जाएगा और कुछ सेकेंड बाद आपको वीपेंड भी डिसकनेक्ट हो जाएगा बिल्कुल दोस्तों सही से यूज करने का तरीका में ने बता दिया है और वीडियो अच्छे लेगी तो वीडियो कर देना लाइक और चेनल को कर देना सब्सक्राइब